कोई पहुँचा संसथ तो कोई सियासी पिच पर पहुँचते ही हुआ क्लीन बोल्ड जाने राजनीती में कदम रखने वाले 10 क्रिकेटरों की कहानी क्रिकेटरों का राजनीती में आना आसान है लेकिन सियासी पिच पर पहुँचते ही हुआ क्लीन बोल्ड जाने राजनीती में कदम रखने वाले 10 क्रिकेटरों की कहानी क्रिकेटरों का राजनीती में आना आसान है लेकिन सियासी पिच पर पिके रहना काफी मुश्कित कई दिगच क्रिकेटरों ने राजनीती में हाथ आजमाए उचको सफलता मिली लेकिन ज्यादा तर के हाथ निराशा लगी और उन्हें सियासत को अलविदा कहना पड़ा को सफलता मिली और कई क्रिकेटरों को राजमीती रास नहीं आई और उन्होंने अपनी राह ही बदल ली क्रिकेट की पिछ पर चौके छक्कों की बारिश करने वाले कई क्रिकेटर सियासी पिछ पर क्लीन बोल्ड भी हो चुके हैं लोकसवा चुनाओं दोहजार चौबीस में क्रिकेटर योसुफ पठान त्रन्मूर कॉंग्रेस की टिकेट पर चुनाओं मैदान में हैं उन्हें टीमसी ने बहरामपूर लोकसवा छिति से उमीदवार बनाया है नवजोज सिंग सिद्दू ने क्रिकेट के बाद अपने राजनीतिक करियर की शुरुआत भाजपा से की थी 2004 और 2009 में दो बार अमरसर से लोकसवा का चुनाओं जीता हाला कि बाद में सिद्दू ने भाजपा छोड़ कॉंग्रेस जोइंट कर ली अमरसर से विधायक रहे नवजोज सिंग सिद्दू पंजाब सरकार में मंतरी भी रह चुके हैं हाला कि 2022 विधानसवा चुनाओं में सिद्दू को खारका सामना करना पड़ा था कुर्व क्रिकेटर कीर्थी आजाद बिहार के मुख्यवंतरी रहे भागवज जह आजाद के बेटे हैं मौजूदा समय में ममता बेनर जी की पार्टी ट्रंड मूल कॉंग्रेस का हिस्सा हैं दिल्ली की गोल मार्केट से कीर्थी विधायक भी रह चुके हैं कीर्थी आजाद भाजपा से स्तांसक भी रहे हैं बाद में उन्होंने कॉंग्रिस का दामन ठाम लिया था कीर्थी आजाद कॉंग्रिस में ज्यादा दिन नहीं रुके क्रिकेटर चेतन चौहान अब हमारे बीच नहीं है मगर क्रिकेट से सियासी पिस्तक चौहान का जल्वा कायव रहा 1979 में न्यूजी लैंड के खिलाफ डेव्यू करने वाले चेतन चौहान दो बार तरप्रदेश के अमरोहा लोगसबा सीट से भाजपा सांसद रहे 2017 में वो नोगाओ साजाद विधानसवा चेतर से विधायब बने थे इसके बाद चेतन चौहान को यूग यादी तेनाथ कैबिनेट में जगा मिली पूर्व क्रिकेटर मुहमद अजुरुद्दीन ने 2009 में कॉंग्रिस का दामन थामा था 2009 लोगसवा चुनाओ में उत्तरप्रदेश की मुरादाबाद लोगसवा सीट से पहली बार चुनाओ जीता इसके बाद 2014 में टॉंस सवाई मादोपूर से चुनाओ लड़े लेकिन सफलता नहीं मिली पिछले साल मुहमद अजुरुद्दीन हैदरबाद की जूबली हिल्स शेत्र के विधानसवा चुनाओ भी खार चुके हैं पूर्व क्रिकेटर गौतम गंभीर ने 22 मार्च 2019 को बाजपा का तामन थामा था पाजपा ने गौतम गंभीर को पूर्व दिल्ली लोगसवा सीट से 2019 लोगसवा चुनाओ वयोतारा था गौतम गंभीर ने आप नेता आतिशी सिंग और कॉंग्रिस नेता अर्विंदर सिंग लबली को हराय था अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें शेयर करें और हमारी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें अपने सपनों का घर बना रहे हैं एपी कंस्ट्रक्शन सॉल्यूशन्स आपके लिए तैयार है मजबूत सिविल इंजिनियरिंग से लेकर आकरशक वास्तु कला और विशशग्य वास्तु परामर्ज तक हम आपके सपने को साकार करते हैं वास्तु कला वास्तु और हुनर इतने बढ़ियां दिये गए नंबर पर कॉल करें और अपने घर के डिजाइन को चमकाएं प्लीज विजिट ता माम्टेन केफे एंड बेकरी फॉर फास्ट खूड नियरबाइ सुहागी बाइपास